जय हिंद दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है हमारे YouTube channel पर। दोस्तों आईटीआर का सीजन चल रहा है, आपको पता होगा इकतीस तीन दो हज़ार चौबीस को जो आपका साल खत्म हुआ था, ये फाइनेंशियल ईयर था तेईस चौबीस और इसका असेसमेंट ईयर होता है चौबीस पच्चीस। आपकी आईटीआर के ऊपर लिख के आया जाएगा चौबीस पच्चीस, लेकिन काफ़ी सारा कन्फ्यूजन अभी भी बहुत सारे लोगों को बना हुआ है कि एक्चुअल में आईटीआर की ड्यू डेट क्या है। इकतीस जुलाई तक हम आईटीआर नहीं भर पाते हैं तो क्या होगा, बी लेटेड आईटीआर, आईटीआर की पेनल्टी, न जाने कितने सारे क्वेश्चन आपके रहते हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे आईटीआर की ड्यू डेट की, इसके बाद में रिवाइज आईटीआर। दोस्तों अगर आप आईटीआर को एक बार भर गए हैं और उसमें कुछ गलती हो गई या कुछ कमी पाई गई है तो उसको क्या चेंज कर सकते हैं। बी लेटेड आईटीआर, अगर आईटीआर आपने टाइम पर नहीं भरी है तो क्या होगा, आईटीआर को लेट भरते हैं तो क्या पेनल्टी देनी पड़ेगी, आईटीआर को लेट भरते हैं फिर भी आप अपनी ये पेनल्टी बचा सकते हैं, ये भी हम वीडियो के लास्ट में आपको बोनस टिप देने वाले हैं। तो मेक श्योर करें दोस्तों इस वीडियो के लास्ट तक बने रहें। अभी तक हमें सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दें। किसी भी तरह की प्रोफेशनल हेल्प आपको चाहिए हो, बहुत ही रीजनेबल रेट पर अगर आपको आईटीआर भरवानी हो तो अठासी सात सौ पचास बयालीस हज़ार पर आप हमें कॉल व्हाट्सअप कर सकते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले मैं बात करता हूँ इकतीस तीन चौबीस को जो साल खत्म हुआ था, फाइनेंशियल ईयर तेईस चौबीस, असेसमेंट ईयर चौबीस पच्चीस था। दोस्तों टैक्स ऑडिट की मैं बात कर लेता हूँ। अगर आपके ऊपर टैक्स ऑडिट एप्लीकेबल होती है, वो क्यों होगी दोस्तों, अगर आपकी आपकी जो सेल है वो एक करोड़ से ज़्यादा है या सर्विस पचास लाख से ज़्यादा है तो टैक्स ऑडिट आपको तीस सितंबर से पहले पहले करवानी है और प्लस में इस ऑडिट के एक महीने का टाइम आपको एक्स्ट्रा दिया जाता है, मतलब इकतीस अक्टूबर तक आप अपनी आईटीआर लगा सकते हैं अगर आपकी आईटीआर टैक्स ऑडिट में आती है। इसमें मोस्ट ऑफ the cases में आईटीआर थ्री का फॉर्म आपका जाता है। अब बात कर लेते हैं दोस्तों, अगर आपकी टैक्स ऑडिट एप्लीकेबल नहीं होती है तो इकतीस जुलाई दो हज़ार चौबीस से पहले पहले आपको आईटीआर भर देनी है। लेकिन ये वीडियो यहाँ पे समाप्त नहीं हुई है, बहुत सारे और पेचीदा रूल्स हैं हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं। दोस्तों अगर आपने बेनिफिट लेना है ITR due date का, अगर इकतीस जुलाई से पहले पहले आप आईटीआर भर देते हैं तो सबसे पहले तो आपको एक हज़ार या पाँच हज़ार रुपये की पेनल्टी नहीं देनी पड़ेगी। आपने किसी भी हेड में दोस्तों लॉस हो गया था, मैं आपको बताना चाहूँगा सैलरी में आपको लॉस नहीं हो सकता है, अदर सोर्स के अंदर आपको लॉस नहीं हो सकता है। इसके अलावा बचे तीन head, capital gain, house property, rent की इनकम या बिजनेस की इनकम, इन तीनों में आपको लॉस हो गया था, उस लॉस को आगे के सालों के लिए कैरी फॉरवर्ड करना चाहते हैं तो आपको जो आईटीआर है वो ड्यू डेट से पहले भरनी पड़ेगी। इसके अलावा अगर आप old tax regime में जाना चाहते हैं, आपको पता होगा deduction, exemptions, HRA, home loan, ATC की छूट लेनी है तो आपको अपनी ITR due date से पहले भरनी पड़ेगी। और ये ड्यू डेट मैंने आपको बता दी है इकतीस जुलाई दो हज़ार चौबीस है। इसके बाद में अपनी आईटीआर आप भर तो पाएंगे, वो भी हम डिस्कस कर लेते हैं। इसके बाद में दोस्तों बी लेटेड आईटीआर, मैंने आपको बताया इकतीस जुलाई दो हज़ार चौबीस की आईटीआर आपने भरने से रह गए हो, मिस कर दी है, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। जैसे हम किसी को बर्थडे निकलने के बाद में बी लेटेड हैप्पी बर्थडे बोलते हैं, उसी तरह से ही हम बी लेटेड आईटीआर भी भर सकते हैं। यहाँ पे दोस्तों आपको अगस्त से लेकर के अगस्त से लेकर के सितंबर, अक्टूबर, नवंबर और दिसंबर, इस तरह से आपको ये पाँच महीने का टाइम मिलेगा। इन पाँच महीने में आप अपनी रिटर्न भर सकते हैं, जिसे बोलते हैं बी लेटेड आईटीआर। ये आप इकतीस दिसंबर दो हज़ार चौबीस से भर सकते हैं। लेकिन आपको बी लेटेड आईटीआर में मैंने आपको बता दिया था पहले से ही कि आपको कोई भी यहाँ पे लेट फीस देनी पड़ेगी, लॉस कैरी फॉरवर्ड नहीं कर पाएंगे, old tax regime में आप नहीं जा पाएंगे। एक दो नुकसान और है वो भी हम डिस्कस कर लेते हैं। पेनल्टी, लेट फीस आपको देनी पड़ सकती है अगर आप बी लेटेड आईटीआर भरते हैं। दोस्तों बेसिक एग्जम्पशन लिमिट आपको पता होगा ओल्ड टैक्स रजाई में तो ये ढाई लाख है, न्यू टैक्स रजाई में ये तीन लाख रुपए है। अगर इससे आपकी इनकम कम आती है तो आपको कोई भी लेट फीस नहीं देनी है, चाहे आप अपनी आईटीआर अब भरें चाहे इकतीस दिसंबर 2024 तक भरें। लेकिन अगर आपकी आईटीआर ढाई लाख या तीन लाख से ज़्यादा है और पाँच लाख रुपये तक है तो आपको एक हज़ार रुपये की पेनल्टी देनी पड़ेगी, उसके बाद ही अपनी आईटीआर भर पाएंगे। और वहीं पर अगर आपकी इनकम पाँच लाख रुपये से ज़्यादा है तो आपको दोस्तों पाँच हज़ार रुपये की लेट फीस देनी पड़ेगी। एक चीज़ मैं आपकी क्लियर करना चाहूँगा दोस्तों, अगर आपकी टीडीएस कटा था, मान लीजिए जो सैलरी वगैरह पर टीडीएस कटा था इनकम पर, वो तो ठीक है, कोई एक्स्ट्रा टीडीएस आपका कट गया है तो आप इस लेट फीस को कैश के अंदर ना भर करके, ऑनलाइन ना भर करके उस टीडीएस से भी यूटिलाइज कर सकते हैं। तो इस तरह से अगर आपकी ढाई लाख से कम इनकम है तो कोई भी पेनल्टी नहीं है। ढाई लाख से पाँच लाख पर एक हज़ार रुपये और पाँच लाख से ऊपर इनकम आ जाती है तो पाँच हज़ार रुपये की लेट फीस आपको देनी पड़ेगी बी लेटेड आईटीआर के अंदर। तो इससे इससे अच्छा है कि आप अपनी आईटीआर इकतीस जुलाई से पहले पहले ही भर दें। इसके बाद में दोस्तों लॉस ऑफ बिलेटेड आईटीआर, आप इकतीस दिसंबर तक आईटीआर तो भर सकते हैं इकतीस जुलाई के बाद में, लेकिन कुछ लॉसेज आपको उठाने को मिलेंगे। मैंने से आने आपको बताया लेट फीस या तो एक हज़ार रुपये या पाँच हज़ार रुपये। ऐसा नहीं है कि हर केस में ही आपको लेट फीस लगेगी। अगर आपकी इनकम ही एक लाख रुपये डेढ़ लाख रुपये है तो आपको लेट फीस नहीं लगेगी। कैरी फॉरवर्ड आप नहीं कर पाएंगे, स्पेशली शेयर मार्केट के अंदर, फ्यूचर एंड ऑप्शन के अंदर, इंट्राडे के अंदर अगर आपने कोई ट्रांजैक्शन की थी तो वहाँ पर आपको जो भी कोई लॉस हुआ था तो आगे के सालों के प्रॉफिट से आप उसको एडजस्ट नहीं कर पाएंगे, इंटरेस्ट देना पड़ेगा। अगर आपका कोई टैक्स बनता था तो सेक्शन दो सौ चौंतीस ए कहता है एक परसेंट पर मंथ के हिसाब से आपको एक्स्ट्रा टैक्स ब्याज वो देना पड़ेगा और ओल्ड टैक्स रिजाइम में आप यहाँ पे नहीं जा पाएंगे। इसके बाद में रिवाइज आईटीआर की बात हम कर लेते हैं दोस्तों। आपने कोई आईटीआर भर दी थी, उसके अंदर कोई गलती हो गई थी, ये आईटीआर आपने कब भरी थी, चाहे तो आप अपने को इकतीस जुलाई से पहले पहले भर दो, चाहे इकतीस दिसंबर से पहले पहले आप भर दो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। इन दोनों ही केस में आप अपनी आईटीआर को रिवाइज कर सकते हैं, आप अपना रिफंड ज़्यादा कर सकते हैं, आप अपनी इनकम कम कर सकते हैं। ये रिवीजन कब तक पॉसिबल है? इकतीस दिसंबर तक। दोस्तों आप अपनी आईटीआर को एक बार, दो बार, तीन बार, पाँच बार, दस बार रिवाइज करें, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। लेकिन हम ये रिकमेंड करेंगे एक दो बार ही आप अपनी आईटीआर को रिवाइज करें। ज़्यादा बार रिवाइज करेंगे तो इनकम टैक्स डिपार्टमेंट को आपके ऊपर हो जाएगा डाउट कि व्यक्ति बार बार चेंज क्यों कर रहा है। तो इस तरह से अगर आपने अपनी आईटीआर में कोई कमी छोड़ी थी तो आप अपनी आईटीआर को रिवाइज करके आप अपनी सुविधा के अनुसार से रिवाइज कर सकते हैं, डिपार्टमेंट के हिसाब से नहीं, आप अपने हिसाब से भर सकते हैं। इसके बाद में अपडेटेड आईटीआर जो होती है दोस्तों, इस आईटीआर को आईटीआर यू भी बोलते हैं। और अगर आपकी डेडलाइन आपने, मैंने बताया आपको इकतीस जुलाई तक आपने आईटीआर नहीं भरी, इकतीस दिसंबर तक भी आपने आईटीआर नहीं भरी, फिर भी आप असेसमेंट ईयर चौबीस पच्चीस की आईटीआर भरना चाहते हैं तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। एक जनवरी 2025 से दोस्तों ये आपको फिर से आईटीआर भरने का मौका देगा, जो होती है ITR you updated ITR. एक सौ उनतालीस आठ ए जो सेक्शन होता है उसके अंदर आपको ये आईटीआर भरने को दी जाएगी। इसको दो साल असेसमेंट ईयर खत्म होने के इकतीस तीन पच्चीस को जो साल खत्म हुआ था दो साल तक इकतीस तीन सत्ताईस तक आप इस आईटीआर को भर सकते हैं, लेकिन लेट फीस देनी पड़ेगी। लेट फीस ना भी देनी पड़े तो कोई ना कोई चलान आपका वहाँ पे बनना चाहिए। और कोई टैक्स बनता था एक साल के अंदर अंदर तो पच्चीस परसेंट, दो साल तक आप इसको भरते हैं तो पचास परसेंट एक्स्ट्रा टैक्स आपको देना पड़ेगा। कोई भी टीडीएस क्लेम नहीं कर सकते हैं। हालांकि जो टीडीएस आपका कटा था वो इनकम में तो एडजस्ट हो जाएगा, लेकिन आप चाहेंगे कि उस उस टीडीएस को हम रिफंड ले लें, वो इकतीस दिसंबर के बाद में पॉसिबल नहीं हो पाएगा। एक प्रो टिप मैं आपको देना चाहूँगा दोस्तों, अगर आपकी इनकम पाँच लाख रुपये से ज़्यादा है और आप चाहते हैं कि मैं पाँच हज़ार रुपये की लेट फीस नहीं देना चाहता हूँ और आपको आईटीआर टाइम से पहले भरनी पड़ेगी और ये टाइम है इकतीस जुलाई 2024 और आप अपने टाइम से वेट ना करें, क्योंकि इनकम टैक्स डिपार्टमेंट का जो पोर्टल है दोस्तों कई दिनों से नहीं चल रहा था, कभी कभी क्रैश हो जाता है, ए एस टी एस छब्बीस एस इंपोर्ट नहीं होते हैं, उसके अंदर ओ टी पी वगैरह नहीं जाता है, जाने के बाद में I T R download नहीं होती है। तो आप अपनी I T R आजकल में ही भर लें। इसके बाद में दूसरी टिप दोस्तों ये है कि आप अपनी I T R, आपका डेटा जो है आपको पता होगा, डेटा यहाँ पे आपकी सैलरी का डेटा है तो वो फॉर्म सिक्सटीन में आता है, बिजनेस का है तो आपको स्टेटमेंट वगैरह बनानी पड़ती है, कैपिटल गेन है तो वो ब्रोकर की रिपोर्ट लेनी पड़ती है। तो आप चाहते हैं कि अपने डेटा अभी तक आपका तैयार ही नहीं हुआ है और आप अपनी आईटीआर भर देते हैं दोस्तों, जैसे भी आप आईटीआर भर दें और उसको आप वेरीफाई कर दें तो क्या होगा, इकतीस जुलाई से पहले पहले आपकी नॉर्मल आईटीआर भरी जाएगी। इसके बाद में अगस्त से लेकर के अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, इन पाँच महीनों में आप अपना डेटा तैयार कर लीजिए, फिर उस रिटर्न को रिवाइज कर दीजिए, तब आपके ये पाँच हज़ार रुपये की पेनल्टी नहीं लगेगी। तो कहने का मतलब ये है कि इकतीस जुलाई से पहले पहले अपनी आईटीआर भर दें और उस आईटीआर को बाद में रिवाइज कर दें, लेकिन मेक श्योर करें उस आईटीआर को भरने के बाद वेरीफाई जरूर करें, नहीं तो वो भरी ना भरी एक बराबर आपकी हो जाएगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर लें। इस वीडियो को उन सभी लोगों में शेयर करें जिन्हों जिनको आईटीआर की जो ड्यू डेट है वो नहीं पता थी या पता थी तो उनका डेटा तैयार नहीं है, वो पैनिक हो रहे हैं। और हमें कमेंट करके आप कोई भी डाउट क्वेरी क्वेश्चन हो तो आप अपना पूछ सकते हैं दोस्तों। किसी भी तरह की टैक्स प्रोफेशनल हेल्प हमसे चाहिए हो तो बड़े ही रीजनेबल रेट्स पर हम दोस्तों आपको प्रोवाइड कराते हैं। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।